मारूती सुजू की सेलेरियो इंडिया की काफी चादा पोपुलर हैचबेक कार है अब लोग इसके नेक्ट जन वर्जन के लॉंच होने का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं रिपोर्ट्स के मुताबिक अपकमिंग सेलेरियो में काफी सारी लेटेस्ट एंड कनेक्टेड फीचर्स देखने को मिलेंगे तो आज की इस वीडियो में हमने नेक्ट जन सेलेरियो के फीचर्स लॉंच एंड प्राइज को कवर किया है मारूती की सेलेरियो के नेक्ट जन वर्जन को हाली में इंडिया में टेस्टिंग करते समय देखा गया है जो की पूरी तरह से केमफलाज किया हुआ था वैसे तो नेक्ट जन सेलेरियो को टेस्टिंग के दुरान काफी बार देखा जा चुका है लेकिन पहली बार इसे परक किये हुए सीन किया गया है देखने में सेलेरियो का नेक्ट जन मोडल पहले के जैसा ही दिखाई दे रहा है लेकिन पहले से ज़्यादा लोंगर एंड वाइडर भी देखने को मिल रहा है वहीं फ्रेंट साइड से भी मारूती एस्प्रेसो एंड स्विफ्ट का मिलता जोलता कॉंबिनेशन देखने को मिल रहा है इसे भी मारूती अपने हार्ट टेक प्लेट फॉरम पर मैनुफेक्चर कर रही है जिसमें काफी ज़्यादा स्पेस पर वर्क किया जाता है Next Gen Solo के फ्रेंट में इसकी एड लाइट थोड़ी चेंज भी देखने को मिलती है जबकि fog lamp पहले के जैसे ही देखने को मिलेंगे Next Gen Solo के backside look को भी चेंज कर दिया गया है और एक new design दिया गया है जिसमें all new tail lamps, newly designed tailgate and integrated spoiler का combination काफी हट कर देखने को मिलता है Camouflage model देखने में बिल्कुल top variant जैसा लगता है जिसमें dark grey combination में alloy wheels and overview पर sight run indicators देखने को मिलते हैं यहाँ पर interior की photos तो देखने को नहीं मिलती बट expectation के तोर पर इसमें Maruti का smart 7 inch touch screen infotainment system देखने को मिलेगा जो की Android, Auto and Apple CarPlay को spot करेगा वहीं इसमें newly designed dashboard, auto SE and steering mount and audio control का भी combination देखने को मिल सकता है next gen salario में हमें present model वाला 1.0 litre petrol engine देखने को मिलेगा जो की 68 PS की maximum power and 90 nm का maximum torque generate करेगा जो की 5 speed manual and automatic gearbox के option से less होगा इसके अलावा इसमें हमें 1.2 litre petrol engine का भी option देखने को मिलेगा जो की 83 PS की maximum power and 113 nm का maximum torque generate करेगा next gen salario को 2021 के February मन्त में 4-6 lakh rupees के mid range में launch किये जाने की उमीद है next gen salario Indian market में Tata Tiago and Unity grand item को काफी कड़ी टकड़ देने वाली है friends अगर आपको आज की हमारी इस वीडियो से लेकर या next gen salario से लेकर कोई भी question हो तो आप हमें comment box ने जरूर पूछिए हम आपके comment का जवाब जरूर देंगे and अगर आपको हमारी इस वीडियो को like के लिए share करिए and और भी से लिटेस्ट automobile sector से जूड़ी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को subscribe कर बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए Thank you friends